नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि लगातार पंजाब किंग्स की टीम है जो वो नीचे जाती जा रही है पॉइंट टेबल में, क्योंकि एक के बाद एक पंजाब किंग्स की टीम मैच जीतना भी चाहे तो भी जीत नहीं पा रही है। अब ऐसे में इस वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि अब पॉइंट टेबल की कैसी स्थिति है, केएल राहुल यानी पंजाब किंग्स किस नंबर पर है, इसके अलावा बाकी सभी टीमें किस नंबर पर हैं। दोस्तों आप सभी को हमारी इस वीडियो को अंत तक देखना है क्योंकि वीडियो जो है वो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली है। तो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे पॉइंट टेबल की और अंत में बात करेंगे कि कौन सी टीम सबसे नीचे है और क्या अब वो टीम ऊपर आ सकती है यानी पंजाब किंग्स। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों पॉइंट टेबल की, पॉइंट टेबल में कौन सी टीम टॉप पर है। देखिए जो महेंद्र सिंह धोनी है ना, उनको टॉप पर रहना बहुत ज़्यादा पसंद है और सीएसके की टीम आठ मैच अब तक खेल चुकी है, जिसमें से छः मैच जीतकर और टॉप पर बरकरार है। आप सभी समझ सकते हैं कि छः मैच जीतने का मतलब ही है बारह पॉइंट होना और धोनी बारह पॉइंट के साथ सबसे टॉप पर हैं और क्योंकि इनका जो रन रेट है वो काफ़ी अच्छा और पॉजिटिव में है, इस वजह से ये सबसे टॉप पर है। दिल्ली कैपिटल भी कम नहीं है, दिल्ली कैपिटल ने भी आठ में से अब तक छः मैच जीते हैं और इनका भी जो नेट रन रेट है वो बहुत ही ज़्यादा दमदार है। इनके भी बारह पॉइंट है, लेकिन नेट रन रेट थोड़ा सा चेन्नई से फीका है, इस वजह से ये थोड़ा नीचे हैं। लेकिन आरसीबी जो है वो थर्ड नंबर पर है और आरसीबी ने आठ मैच में से पाँच मैच जीते हैं और इस वजह से आरसीबी थर्ड नंबर पर है। बात करें अगर हम फोर्थ नंबर की, तो फोर्थ नंबर पर कोई और नहीं बल्कि रोहित शर्मा की कप्तानी वाली टीम मुंबई इंडियन है। जी हां, आपको बता दें मुंबई ने अभी तक आठ मैच खेल चुका है इस टूर्नामेंट में 2021 में और मुंबई इंडियन अब तक चार मैच जीत पाई है, जिसकी वजह से इनके आठ पॉइंट। और अच्छी बात जो है वो ये है कि मुंबई इंडियन के जो पॉइंट्स हैं, नेट रन रेट है वो भी थोड़ा बेहतर है, इस वजह से मुंबई इंडियन चौथे नंबर पर है, क्योंकि राजस्थान रॉयल्स जो है वो पाँचवें नंबर पर है और इन्होंने भी आठ में से चार मैच जीता है। और सेम स्थिति है मुंबई इंडियन की, लेकिन इनका जो नेट रन रेट है वो थोड़ा सा बुरा है मुंबई इंडियन से, वरना राजस्थान रॉयल्स भी चौथे नंबर पर आ सकती थी। बात करें अगर हम छठे नंबर की, तो जी हां, आपको बता दें कोलकाता नाइट राइडर अब छठे नंबर पर आ चुकी है। दोस्तों कोलकाता नाइट राइडर ने आठ मैच में से तीन मैचों में जीत हासिल की है और इनका जो नेट रन रेट है वो भी बेहतर है, इस वजह से ये अभी छठे नंबर पर है। बात करें अगर सातवें नंबर की, तो सातवें नंबर पर पंजाब किंग्स पहुंच चुकी है। अगर पंजाब किंग्स जीत जाती है मुकाबला पिछला जो हुआ है तो शायद चौथे या पांचवें नंबर पर होती, लेकिन पंजाब किंग्स इस मैच को हार गई, इस वजह से पंजाब किंग्स अब सातवें नंबर पर आ चुकी है। और पंजाब किंग्स के लिए स्थिति वैसी हो चुकी है कि अब करो या फिर मरो। पंजाब किंग्स के पांच मैच अभी भी बचे हुए हैं और वहां पर पंजाब किंग्स को हर मैच जीतना बिल्कुल मस्ट है। अगर पंजाब किंग्स हारती है एक भी मैच तो शायद हम ये समझ सकते हैं कि पंजाब किंग्स टूर्नामेंट से बाहर हो जाएगी और आप सभी समझ सकते हैं कि अब पंजाब किंग्स के लिए आगे की स्थिति कितनी ज़्यादा डिफिकल्ट है। पाँच मैच में से पाँच मैच लगातार जीतना आसान नहीं होता है और राहुल के लिए भी ये बहुत मुश्किल होने वाला। तो इस तरह से पंजाब किंग्स ने नौ मैच खेले हैं, तीन मैच में जीत मिली है, सिर्फ छः पॉइंट है पंजाब के और इसी वजह से पंजाब किंग्स सातवें नंबर पर है।
बात करें अगर हम आठवें नंबर की टीम की तो सनराइजर हैदराबाद सबसे ज़्यादा पीछे है। सात मैच खेल के सनराइजर हैदराबाद को सिर्फ और सिर्फ एक ही मैच में जीत मिली है और इस वजह से सनराइजर हैदराबाद जो है वो सबसे नीचे है सिर्फ दो पॉइंट के साथ। तो इस तरह से दोस्तों ये पूरा का पूरा पॉइंट टेबल है, जहां देखने को मिल रहा है कि के राहुल की टीम लगातार नीचे हो रही है और महेंद्र सिंह धोनी की टीम लगातार ऊपर हो रही है। उम्मीद करते हैं कि पंजाब किंग्स आगे आने वाले अपने सभी मैच जीतेगी और अच्छी परफॉर्मेंस करके एक बार फिर से अपने नेट रन रेट को सुधार करके प्लेऑफ में जगह बनाने की कोशिश करेगी। क्या आपको लगता है कि अभी भी पंजाब किंग्स यहां से ऊपर जा सकती है और प्लेऑफ में जगह बना पाएगी? कमेंट करके जरूर बताना, साथ ही वीडियो को लाइक करके शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।